तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन कंपनीज के बारे में जिनके आज आए हैं क्वार्टर वन के नतीजे। और अगर मैं बिजनेस की बात करूं तो तीनों ही जो कंपनीज हैं अपने सेगमेंट की लीडर कंपनीज हैं। तो कैसे रहे हैं नतीजे, पूरा डिटेल विश्लेषण करेंगे, आगे की रणनीति क्या होनी चाहिए, क्या यहाँ पर बाइंग लेवल्स होंगे, टेक्निकल चार्ट पे देखेंगे और बिजनेस के रिगार्डिंग भी कुछ अपडेट्स आपके साथ यहाँ पर मैं शेयर करूंगा। तो वीडियो को दोस्तों प्लीज़ बिना स्किप करे पूरा ज़रूर देखिएगा। तो जो पहली कंपनी है जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है IRCTC। 100% मोनोपोली है और आज के दिन आए हैं इस कंपनी के नंबर। तो आप देखिए क्या गजब की यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिली है। ईयर ऑन ईयर 250% की हमको टॉप लाइन में ग्रोथ देखने को मिली है और 23% जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे रेवेन्यू ग्रो होता हुआ नजर आया है। 200% year on year growth bottom line में, यानी कि जो प्रॉफिटेबिलिटी है 200% से यहाँ पर बढ़ती हुई नजर आई और सिक्वेंशियली 15% की हमको ग्रोथ देखने को मिलेगी। डेफिनेटली बेस ईयर इंपैक्ट है इधर, पिछला साल जून का जो था वो कोविड की भेंट चढ़ा था, उसका, उसकी वजह से आपको यहाँ पर नंबर्स एलिवेटेड देखने को मिलेंगे, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर नंबर्स काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं। बात करते हैं मार्जिन्स की, तो मार्जिन्स यहाँ पर गिरते हुए नजर आए हैं। 46% के मार्जिन आप देखिए यहाँ पर करीब 38% के रह चुके हैं और सिक्वेंशियली भी यहाँ पर मार्जिन गिरते हुए नजर आए हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर देखें टॉप लाइन बॉटम लाइन में इजाफा है, लेकिन मार्जिन्स गिरते हुए नजर आए हैं। अब चलिए बात करते हैं सेगमेंट वाइज कैसा रहा है परफॉर्मेंस। तो देखिए यहाँ पर जो इनका केटरिंग वाला बिजनेस है, जो कि इनका हाईएस्ट, अ, रेवेन्यू जनरेटिंग बिजनेस है, वो अच्छी तरीके से ग्रो हुआ है ईयर ऑन, अ, जो है सिक्वेंशियल बेसिस पे भी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी। रेल नीर की बात करें तो रेल नीर का बिजनेस भी यहाँ पर डेफिनेटली काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रो हुआ है। Y O Y quarter on quarter basis पे इंटरनेट टिकटिंग भी ग्रो हुआ है, टूरिज्म भी ग्रो हुआ है और बाकी जो अदर बिजनेस है वो भी ग्रो हुआ है। तो यहाँ पर मतलब हर सेगमेंट में जितने भी यहाँ पर इनके सेगमेंट हैं, यहाँ पर ओवरऑल ग्रोथ आती हुई देखने को मिल रही है। तो अच्छे नंबर हैं, अच्छी ग्रोथ है, लेकिन यहाँ पर क्या आपको बाइंग करनी है नहीं करनी उसके बा-, उसके बारे में हम बात करेंगे टेक्निकल चार्ट पे, जिसको हम वीडियो के अंत में कवर करेंगे। उससे पहले चलते हैं हम दोस्तों यहाँ पर दूसरी कंपनी पे। दूसरी कंपनी है यहाँ पर टाटा कंज्यूमर। जी हाँ दोस्तों, एफएमसीजी की कंपनी है और टाटा सॉल्ट की बात करें, टाटा कॉफ़ी की बात करें तो ये अपने सेगमेंट की लीडर कंपनी है। अब चलिए देखते हैं लीडर कंपनी ने किस प्रकार यहाँ पर परफॉर्मेंस दी है। तो नंबर्स की बात करें तो देखिए year on year revenue from operations 11% से ग्रो हुए हैं, सिक्वेंशियल बेसिस पे 5% की ग्रोथ है। पैट की बात करें तो ईयर ऑन ईयर 38% की ग्रोथ है, सिक्वेंशियल बेसिस पे 17% की ग्रोथ देखने को मिल रही है। मार्जिन्स अगर आप देखें तो मार्जिन्स यहाँ पर जो है इंक्रीज होते हुए नजर आए हैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, लेकिन सिक्वेंशियल बेसिस पे थोड़ा सा डिप आया है, मार्जिनली, अ, जो है यहाँ पर, अ, इम्पैक्ट रहा है, ज़्यादा नहीं है लेकिन हाँ थोड़ा सा डिप रहा है मार्जिन में सिक्वेंशियल बेसिस पे। तो ओवरऑल इसके भी नंबर अगर हम बात करें तो टॉप लाइन, बॉटम लाइन और प्रॉफिट मार्जिन्स में यहाँ पर हमको ग्रोथ ही देखने को मिल रही है। तो अच्छा यहाँ पर परफॉर्मेंस रहा है। जिस प्रकार हमने देखा था एचयूएल के नंबर भी इंप्रूव्ड नजर आए थे, उसी प्रकार टाटा कंज्यूमर भी यहाँ पर इम्प्रूव्ड परफॉर्मेंस रही है क्वार्टर वन में।
अब यहाँ पर दोस्तों इसकी जो है ग्रोथ ड्राइवर्स की बात करते हैं तो देखिए इनका जो कोर बिजनेस है वो है टी कॉफ़ी का, ठीक है, एंड सॉल्ट का, जहाँ पर इनके पास लीडरशिप है। इनका जो पेंट्री प्लेटफॉर्म है जहाँ पर ये अपने आप को ग्रो करने वाले हैं, जो इनका हाई ग्रोथ बिजनेस होने वाला है वो होने वाला है दोस्तों पल्सेज एंड स्पाइस में, जहाँ पर संपन्न ब्रांड इनका आता है, बेसन, पोहा, अदर स्टेपल्स एंड ये है रेडी टू कुक फूड जो है, जो कुक फूड जो, जो पेंट्री प्लेटफॉर्म वाला सेगमेंट है, ये एक हाई ग्रोथ सेगमेंट होने वाला है इनका। लिक्विड प्लेटफॉर्म है वाटर, ठीक है, जिसमें हिमालयन जहाँ पर आता है। आरटीडी की बात करते हैं तो रेडी टू ड्रिंक वाला जो सेगमेंट है इनका, ये एक हाई ग्रोथ इनका बिजनेस है। मिनी मील्स प्लेटफॉर्म की बात करें तो breakfast, cereals, ready to eat and snacks, जहाँ पर जो इनका दूसरा सेगमेंट है, और होराइजन थ्री जहाँ पर ये प्रोटीन प्लेटफॉर्म यानी कि जो प्लांट बेस्ड मीट है उसमें एंट्री कर रहे हैं। तो ये जो है इनके ग्रोथ ड्राइवर्स, अगर मैं इनकी बात करूँ तो आप देखिए जो इनके ग्रोथ वाले बिजनेस है, न्यू इंजन्स ऑफ ग्रोथ है, वो 53% से हमको ग्रो होता हुआ देखने को मिला है। हिमालयन की बात करें, हम, हम टाटा संपन्न की बात करें, हम टाटा सोलफुल की बात करें, या फिर ये जो, जो प्रोटीन वाला जो प्लेटफॉर्म है उसकी बात करें, तो यहाँ पर बढ़िया ग्रोथ आ रही है। तो अगर आपको देखिए एफएमसीजी सेगमेंट में निवेश करना है तो डेफिनेटली यहाँ पर टाटा कंज्यूमर बहुत अच्छी कंपनी है और एचयूएल के मुकाबले यहाँ पर ग्रोथ भी आपको थोड़ी ज़्यादा देखने को मिल सकती है और टाटा का भरोसा तो है ही। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों यहाँ पर, अभी टेक्निकल चार्ट पे दोस्तों हम एक एक करके तीनों को कवर करेंगे। नेक्स्ट कंपनी है यहाँ पर action construction equipment एस, जिसके बारे में हमने लगातार चर्चा करी है, अपने सेगमेंट के लीडर कंपनी है। यहाँ पर मोबाइल टावर्स में 60% मार्केट शेयर है और जो क्रेन्स है उसमें भी इसका 60% का, 62% का मार्केट शेयर है। और इंफ्रा की जो प्रॉक्सी है दोस्तों ये होने वाली है, रियल एस्टेट की प्रॉक्सी होने वाली है। गजब की ये भी कंपनी नजर आती है। चलिए नंबर देखते हैं कैसे रहे हैं। तो year on year top line में 55% की ग्रोथ है, बेस इंपैक्ट जरूर है, लेकिन सिक्वेंशियल यहाँ पर ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही। नेगेटिव 3% के डिक्लाइन है सेल्स में। पैट देखिए 125% की प्रॉफिटेबिलिटी ग्रोथ है ईयर ऑन ईयर, 23% की ग्रोथ है सिक्वेंशियल बेसिस पे। मार्जिन यहाँ पर डेफिनेटली इंपैक्ट हुए हैं, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी गिरते हुए नजर आए हैं और सिक्वेंशियल बेसिस पे भी गिरते हुए नजर आए हैं। तो मार्जिन इंपैक्ट हुए हैं। नंबर्स अगर देखें ओवरऑल डिसेंट नंबर है, क्योंकि प्रॉफिटेबिलिटी में अच्छी खासी ग्रोथ सिक्वेंशियल बेसिस पे और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं देखिए IRCTC के टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से क्या यहाँ पर बाइंग लेवल हो सकते हैं। तो अगर आपका लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो यहाँ पर दोस्तों आप एसआईपी कर सकते हैं, क्योंकि मोनोपोली है और इसका जो है कोई कंपटीशन आ नहीं सकता। अभी हाल फिलहाल तो ऐसा कोई कंपटीशन नज़र नहीं आता। प्राइवेटाइजेशन की बात हो तो प्राइवेटाइजेशन में भी यहाँ पर IRCTC को मुझे लगता है कोई ज़्यादा इम्पैक्ट होगा नहीं। और मोनोपोली ज़रूर है, लेकिन एक बात का हमेशा आपको ध्यान रखना है कि ये रेगुलेटेड मोनोपोली है, जहाँ पर गवर्नमेंट इंटरवेंशन कभी भी आ सकता है, कभी भी वो प्रॉफिट शेयरिंग की बात कर सकते हैं, कभी भी कुछ यहाँ पर आ, वो रेगुलेशंस लगा सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, उसका इम्पैक्ट यहाँ पर नेगेटिव स्टॉक प्राइस पे देखने को मिल सकता है। तो अगर आप निवेशित हैं निवेशित रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लॉन्ग टर्म की अच्छी कंपनी है। लेकिन अगर आप फ्रेश निवेश करना चाहते हैं तो इस लेवल पे आप कर सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा निवेश कर सकते हैं, लेकिन 550 के आसपास मुझे लगता है यहाँ पर अच्छे बाइंग लेवल इसके हो सकते हैं। बाकी आप एसआईपी यहाँ पर जो है फ्रेश इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, एसआईपी यहाँ पर चालू रख सकते हैं। मैं इसमें इन्वेस्टेड नहीं हूँ दोस्तों, लेकिन बायस्ड ओपिनियन देने के बजाय मैं आपके साथ बिल्कुल अनबायस्ड रहूँगा कि देखिए मोनोपोली ज़रूर है यहाँ पर, मुझे लगता है बिजनेस को कोई इंपैक्ट नहीं है, ट्रेन यहाँ पर चलने ही वाली है, लेकिन रेगुलेशंस बीच में आती जाती रहेंगी तो उसकी वजह से स्टॉक कभी भी सडन यहाँ पर इम्पैक्ट पड़ सकता है, जहाँ पर हमने देखा था पिछले साल यहाँ पर, ठीक है, अक्टूबर के आसपास क्या इम्पैक्ट हुआ था जब यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने यहाँ पर प्रॉफिट शेयरिंग की बात की थी। तो वो बात हमेशा आपको ध्यान रखनी है, निवेश करना चाहते हैं तो इसमें ज़रूर कर सकते हैं, बाकी यहाँ पर कोई दिक्कत नज़र नहीं आती। नेक्स्ट कंपनी है जिसके टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करेंगे, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट। तो टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट में ऑलरेडी रनअप हो चुका है, ऊपरी स्तरों से आप देखें तो यहाँ पर एक अच्छा खासा इसका रेजिस्टेंस जोन है, ये जो है एक इसका सप्लाई जोन है, यहाँ से वापस सप्लाई आ गई, यहाँ से ऊपर से माल बेचा गया और ये स्टॉक अब नीचे आ रहा है। और नीचे कहाँ तक आ सकता है, ये आ सकता है 690 के आसपास। तो 690 के आसपास इसका एक अच्छा बाइंग जोन है जहाँ पर मार्जिन ऑफ सेफ्टी आपको मिलेगी, क्योंकि 690 के जोन की अगर मैं बात करूँ तो देखिए ये जो एक डिमांड जोन है, ठीक है, ये डिमांड जोन है, ऊपर की साइड सप्लाई जोन है। तो ये अगर नीचे आता है तो 690 के आसपास इसको आप एक्यूमुलेट कर सकते हैं फॉर द लॉन्ग टर्म. अगर आपको बाइंग करनी है एसआईपी वे में तो आप करंट मार्केट प्राइस पे भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है अभी थोड़ा सा ये स्टॉक जो है महंगा है, मुझे ये पर्टिकुलरली महंगा नजर आता है टाटा कंज्यूमर। ग्रोथ की बात करें तो डेफिनेटली ग्रोथ है, ग्रोथ इंजन जो है, ग्रोथ ड्राइवर्स काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन स्टिल मुझे महंगा नजर आता है, मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मैं गलत हो सकता हूँ। तो मेरे ख्याल से जो बाइंग लेवल होंगे इसके वो अराउंड आपको यहाँ पर साढ़े छः सौ से लेकर साढ़े सात सौ, सात सौ के आसपास तक के आप इसमें बाइंग रेंज जो इसकी अच्छी रेंज है, यहाँ पर आप बाय करके चल सकते हैं। और कोई प्रॉब्लम नहीं है, फंडामेंटली अच्छी कंपनी है, सारी चीज़ें यहाँ पर इंटैक्ट नजर आती है। बस यहाँ पर आपको देखना है कि बाइंग कहाँ करनी है, लमसम इस लेवल पे लगाना अभी सही नहीं होगा, मार्जिन ऑफ सेफ्टी नहीं है। नेक्स्ट कंपनी है दोस्तों action construction equipment. तो action construction equipment में काफ़ी टाइम से हमको देखिए एक कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है, काफ़ी टाइम से स्टॉक मूव नहीं हो रहा है और यहाँ पर नंबर तो मेरे ख्याल से डिसेंट नंबर है, लेकिन अगर आपको इसको बाय करना है तो आप एक डिप का वेट कीजिए और ये जो जब आता है करीब 200 लेवल के आसपास तो आप इसको बाइंग कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म की अच्छी कहानी है, इंफ्रा की जो थीम है मुझे लगता है एक लॉन्ग टर्म थीम है, real estate theme, infra theme, construction theme, ये लॉन्ग टर्म चलने वाली है। इंडिया अगर आज की डेट में देखें तो एक डेवलप्ड इकोनॉमी बनने की ओर अग्रसर है दोस्तों, और यहाँ पर इंफ्रा का ग्रो होना बहुत ज़रूरी है। और जब मैं बात करता हूँ एस जैसी कंपनी की तो यहाँ पर एक ज़बरदस्त प्रॉक्सी है, ये इंफ्रा प्रॉक्सी है, तो आप इसको बाय कर सकते हैं। हालांकि इस जगह पे एक डेफिनेटली सप्लाई जोन है, इस एरिया पे सप्लाई जोन है, तो अगर आप बाय करना चाहते हैं तो लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो करंट मार्केट प्राइस पे कर सकते हैं, नहीं नहीं तो आप क्या कीजिए कि इसको एक बार 250 का लेवल क्रॉस करने दीजिए, करीब ये वाला जो लेवल है इसका 250 का लेवल इसको क्रॉस करने दीजिए, उसके बाद ही सस्टेन करता है, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी जो है एक सप्लाई आपको देखने को मिलती है। अगर उसके बाद सस्टेन करता है ब्रेकआउट के बाद, तब आप इसमें बाइंग कर सकते हैं फॉर पोजिशनल ट्रेड्स। ये सिर्फ पोजिशनल की बात कर रहा हूँ, अगर लॉन्ग टर्म का नजरिया है तो मेरे ख्याल से करंट मार्केट प्राइस पे आप बाय कर सकते हैं, क्योंकि इसका जो पी है वो अभी 25 के पी के आसपास देखने को मिलता है और इसकी जो ग्रोथ भी है वो भी यहाँ पर आ रही है। हालांकि नेगेटिव ज़रूर है इसके साथ, नेगेटिव ये है कि देखिए थोड़ा इंफ्रा अगर एंड यूज़र इंडस्ट्रीज़ अच्छा नहीं करेगी तो यहाँ पर हो सकता है थोड़ी सी हमको प्रेशर देखने को मिले। तो ये एक चीज़ ज़रूर है कि यहाँ पर थोड़ी सी सिक्लिकल इंडस्ट्रीज़ को ये कंपनी प्ले करती है, केटर करती है, तो वो चीज़ आपको देखनी पड़ेगी, वो चीज़ रीड करनी पड़ेगी। एज ए डिस्क्लेमर मैं इस कंपनी में इन्वेस्टेड हूँ और लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टेड हूँ, तो मैंने इसको बाय किया हुआ है ऑलरेडी, मेरे पास चार परसेंट का लोकेशन है, तो मैं यहाँ पर वेट एंड वॉच कर रहा हूँ। बाकी अगर आपको निवेश करना है तो करंट मार्केट प्राइस पे लॉन्ग टर्म पे कर सकते हैं, बाकी 200 लेवल के आसपास इसको आप और ऐड कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों तीन कंपनीज जिनके आज नंबर आए हैं और तीनों के रिगार्डिंग हमने यहाँ पर बात करी कैसे रहे नंबर, तो तीनों के ही अच्छे नंबर हैं। सबसे अच्छे नंबर यहाँ पर IRCTC के हैं, उसके बाद टाटा कंज्यूमर, उसके बाद एस के। बाकी मैं इन्वेस्टेड हूँ एस में ओनली, टाटा में नहीं हूँ, IRCTC में नहीं हूँ, तो आप अपने हिसाब से अपना डिसीजन ले सकते हैं। बाकी यहाँ पर अनबायस्ड ओपिनियन देना चाहूँगा कि तीनों ही कंपनी यहाँ पर अच्छी है, कोई प्रॉब्लम यहाँ पर नज़र नहीं आती। बस IRCTC में थोड़े से रेगुलेशंस जो है आते हुए देखने को मिल सकते हैं टाइम टू टाइम। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.